नमस्कार मित्रों आज कल शोशल मीडिया पर कोरोना वाइरस को लेकर इतनी नेगेटिविटी च्छाईवी है कि लोग डरे हुए हैं और सहमें से हैं लेकिन हमें घबराना नहीं है और नकारात्मक विचारों को अपने मन में नहीं आने देना है इसके लिए मैं श्री रामधा मारी सिंग दिनकर जी की लिखी वी कुछ पंग्तियां आपके समक्ष पेश करना चाहता हूं जो इस मुश्किल दौर में हमें होस्दा प्रदान करेगा सच है विपत्ति जब आती है कायरों को ही देहलाती है शूरमा नहीं विचलित होते शनेक नहीं धीरज खोते विगनों को गले लगाते हैं काटों में राह बनाते हैं मुख से न कभी उफ कहते हैं संकट का चरण ना गहते हैं जो आप अड़ता वो सहते हैं उद्योग निरत नित रहते हैं शूलों का मूल नसाने को बढ़ विपत्ति पर च्छाने को है कौन विग्न ऐसा जग में टिक सके वीर नर के मग में, खमठोंक ठेलता है जब नर, परवत के जाते पाँ उखर, मानव जब जोर लगाता है, पथर पानी बन जाता है, गुन बड़े एक से एक पखर, है छिपे मानवों के अंदर, बत्ती जो नहीं जलाता है, रोशनी नहीं वह पाता है, जब विग्न सामने आते हैं सोते से हमें जगाते हैं, मन को मरोडते हैं पल-पल, तन को जजोडते हैं पल-पल, सत्पत की ओर लगा कर ही, जाते हैं हमें जगा कर ही, इसलिए मित्रों, हमें होसला बनाय रखना है, और मिलकर कोरोना को हराना है, इसके लिए आप सभी वैक्सीन अवश लगवाएं, क्यों कुम्भी आयू और उत्तम स्वास्त की कामना करता हूं सर्वे भवन्तु सुखिनह सर्वे संतु निरामया सर्वे भद्रानि पश्यन्तु मा कश्चित दुगबाग भवेद जय हिंद जय भारत जय हिंदुस्तान